नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra. JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है। अब बात करते हैं अरविंद kejriwal की गिरफ्तारी की। आज जब से ये अरविंद kejriwal की गिरफ्तारी का ड्रामा चल रहा था, तब से तिहाड़ जेल के अंदर कुछ बैरकों में अजीब सी एक हलचल थी। हलचल इस बात की थी कि लगातार कुछ लोग सिर्फ और सिर्फ टीवी के सामने डटे हुए थे। वो वो लोग थे जिनमें डिप्टी सीएम रहे मनीष सिसोदिया, मंत्री रहे, स्वास्थ्य मंत्री रहे सत्येंद्र जैन और राज्यसभा के सांसद संजय सिंह मौजूद थे। ये टीवी के आगे से हटे नहीं है, खाना भी इन्होंने नहीं खाया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये नेता ये समझ नहीं पा रहे थे कि आज ये बहुत खुश हैं या बहुत आज ये गुस्से में हैं। दरअसल सभी लोग बहुत खुश थे। खुश इसलिए भी थे, जो हमारे सोर्स बताते हैं, खुश इसलिए भी थे कि असल में इनको तिहाड़ जेल तक भिजवाने की जो पूरी कहानी थी, उसके जो आ, कहानीकार थे वो खुद अरविंद kejriwal ही थे। और तिहाड़ जेल एक ऐसी ऐसी जगह है जहाँ पर बैठकर इंसान सिर्फ और सिर्फ सोचता है और तरह-तरह की खबरें जब उसके पास आ, प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से आती हैं, उन पर वो बहुत ज्यादा मनन, चिंतन मनन करता है। तो चिंतन मनन इसलिए हुआ कि आप ये सोचिए कि आखिर मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal जब गिरफ्तार हुए तो कितने लंबे समय से ये ड्रामा चला आ रहा था और आज उनको पकड़ा गया। लेकिन मनीष सिसोदिया पर जब दाग लगा तो मनीष सिसोदिया को आनन फानन में ईडी के पास भेज दिया और ईडी से गिरफ्तार करा दिया, यानी कि एक दुश्मन साफ। और मनीष सिसोदिया जेल चले गए। ड्रामेबाजी के लिए सिर्फ इसलिए ये सारा माहौल चल रहा था। आप जरा गौर कीजिए मेरी इस बात पर, ये सारा माहौल जो गले मिलने का था, एक शेर है कि हाथ में फूल जेब में खंजर लिए हुए यूँ दोस्ती का हाथ बढ़ाने लगे हैं लोग। तो ये जो शेर था, आप समझिए, गले जो मिला जा रहा था, गले मिलते हुए पीठ के पीछे खंजर था कि पलटते ही घोंप दिया गया। तो मनीष सिसोदिया उसी का शिकार हुए कि उनसे गले इसलिए मिला जा रहा था, उनकी मजबूरी थी कि इस केस को लड़ने के लिए इतना पैसा कहाँ से लाया जाएगा, इतने बड़े-बड़े वकील खड़े करने के लिए। इसलिए kejriwal के गले मिलना उनके लिए मजबूरी बना हुआ था, क्योंकि सरकारी खर्चे पर जितने बड़े बड़े वकीलों को खड़ा किया जा रहा था, जितने बड़े बड़े वकील खड़े किए, चाहे जानबूझकर ही किए जा रहे, लेकिन किए जा रहे थे। मनीष सिसोदिया की आज ये पोजीशन नहीं थी कि इतने बड़े बड़े वकीलों के साथ हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और दूसरी अदालतों में वो केस लड़ पाते, इसलिए kejriwal को वो झेल रहे थे। यही हाल सत्येंद्र जैन का है। आपने सत्येंद्र जैन का वो चेहरा जरूर देखा होगा जो परसों जब वो सरेंडर कर रहे थे, तिहाड़ जेल जा रहे थे, तो अपने बच्चे से, अपने गोद से बच्चे को दूसरे को देते हैं और उनके चेहरे पे पता चल रहा था कि सचमुच ये आदमी आज बहुत परेशान है। लेकिन कोई भी अगर परेशान नहीं था, वो नहीं थे kejriwal. दूसरा संजय सिंह का आप आज फेस देख लीजिए, आखिर उसको किसने फंसवा दिया? तो संजय सिंह के पीछे भी यही लोग थे। तो आज जब अरविंद kejriwal खुद उस चक्र में फंसे हैं, तो ये सब भी ऊपर से चाहे जो मर्जी दिखाने की कोशिश की जाए, लेकिन अंदर अंदर ये बड़े खुश हैं कि अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे। बहुत बड़ी बात है। और सबसे बड़े जो सबसे ज्यादा खुशी अगर किसी को है तो वो है महाठग सुकेश चंद्रशेखर। जी हाँ, महाठग सुकेश चंद्रशेखर ने कल तीन पेज की एक चिट्ठी लिख दी थी के कविता के लिए, क्योंकि के कविता जो इस भ्रष्टाचार की नानी थी, उनको वो ये दिखाना चाहते थे कि देखिए आप भी आ गई हैं और अरविंद kejriwal का कविता क्लब में स्वागत है तिहाड़ के अंदर। ये पूरा चिट्ठी का मजनून था। तो ये जो सारी चीजें कही गई, ये सारे जो घोटाले में जितने बड़े-बड़ी मछलियां थी, उन सब में जो सबसे बड़ी मछली थी वो, या यूं कहें कि शार्क थी, वो थे अरविंद kejriwal. और अरविंद kejriwal आज जब ईडी के खड़पच्चे में फंस चुके हैं, अब वो तिहाड़ जाना उनका निश्चित है, चाहे वो कितना शोर मचा ले। हम आपको बता रहे थे कि अरविंद kejriwal को कोई नहीं बचा सकता है, क्योंकि वो एक बड़े घोटालेबाज हैं, करोड़ों रुपए खा गए, वो इतना घोटाला किया, कई देशों में उनकी प्रॉपर्टियां बताई जाती हैं। जैसा सुकेश चंद्रशेखर तिहाड़ जेल के अंदर से जो आरोप लगा रहे थे, वो तो यहां तक कहते हैं कि दुबई के अंदर एक अपार्टमेंट मैंने अपने किसी को कहकर खरीदवाया था अरविंद kejriwal के लिए, तीन तीन साढ़े तीन तीन करोड़ की घड़ियां इनके लिए मंगा के दी, राज्यसभा का भेजने के लिए इनको बाकायदा पैसा दिया करोड़ों रुपया, और कई करोड़ रुपए उन्होंने तिहाड़ जेल से भी इन्होंने प्रोटेक्शन मनी के तौर पर सुकेश चंद्रशेखर से, महाठग से वसूले थे अरविंद kejriwal एंड कंपनी ने। तो ये सारे जो पाप थे, और उन सब के पाप में, इस पाप के अंदर जितने लोग तिहाड़ जेल में फंसे हुए थे, वो सब आज बहुत खुश हो रहे थे और उन्होंने तिहाड़ जेल में एक पल भी टीवी के सामने से निगाहें नहीं हटाई और अरविंद kejriwal को पूरा तिहाड़ जाते हुए ईडी की टीम के साथ फंसते हुए, इतनी बॉडी लैंग्वेज गंदी हो चुकी थी अरविंद kejriwal की, जब उनको पकड़ कर ले जाया गया। जरा गौर से देखिए कि किस तरीके से kejriwal को ईडी की टीम दबोच के ले गई। हम आपको ये इसलिए भी दिखाना चाहते हैं कि हम बार-बार आपको कह रहे थे ईडी इनको यहीं से कॉलर पकड़कर शीश महल से घसीटती हुई दबोच कर लेके जाएगी। जरा एक बार देखिए अरविंद kejriwal को कैसे घसीट के ले गई ईडी की टीम। आपने देखा होगा कैसी बॉडी लैंग्वेज थी अरविंद kejriwal की, इस भ्रष्टाचारी की, जिसने करोड़ों रुपया कोरोना काल में बटोरा और कोरोना में पूरी दिल्ली को मरने के लिए छोड़ दिया था। ये कर्मा है, चक्र है, घूमा और अब वो सारे लोग जो दिल्ली के हजारों लोगों की मौत के जिम्मेदार थे, सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया, अरविंद kejriwal और, अ, संजय सिंह जैसे लोग अब तिहाड़ जेल के अंदर हैं, वहीं सड़ेंगे, जेल की रोटी खानी पड़ेगी, जेल का पानी पीना पड़ेगा। बहरहाल जो भी हो, कर्मा सबके लिए है और जो बुरे कर्म करता है उसको यही फल मिलता है, उसको झेलना पड़ता है, जो आज अरविंद kejriwal को झेलना पड़ता है। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।